Welcome to Study Channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. बात करेंगे एडमिट कार्ड परीक्षा तारीखों को लेकर लेटेस्ट अपडेट की। साथ ही साथ दोस्तों, इस बार ज़्यादा रजिस्ट्रेशन नहीं हुए हैं, ज़्यादा फॉर्म नहीं भरा गया है, कंपटीशन ठीक ठाक रहेगा, बहुत हाई नहीं रहेगा। कुल रजिस्ट्रेशन की बात करें तो पाँच लाख छाछठ हज़ार रजिस्ट्रेशन हुए हैं और आपको पता है कि अब सिक्स टू ट्वेल्थ के लिए नया रजिस्ट्रेशन नहीं हो सकता। तो यही है कुल रजिस्ट्रेशन। इसमें से पाँच लाख बावन हज़ार यानी लगभग साढ़े पाँच लाख छात्रों ने रजिस्ट्रेशन के साथ अपना फ़ी पेमेंट कर दिया है और पौने चार लाख के आसपास छात्रों ने अपना फाइनल फॉर्म सबमिट किया है। हालांकि फाइनल फॉर्म सबमिट करने की लास्ट डेट पच्चीस नवंबर है, लेकिन रजिस्ट्रेशन के साथ जिसने फ़ी का पेमेंट किया होगा वही अपना फॉर्म फाइनली सबमिट कर सकता है, यानी कि मैक्सिमम साढ़े पाँच लाख ही छात्र होंगे जो कि आवेदन कर रहे होंगे। हालांकि वन टू फाइव के लिए रजिस्ट्रेशन 25 नवंबर तक अभी भी है, यानी कि कोई भी छात्र रजिस्ट्रेशन फ़ी पेमेंट और फाइनल सबमिट वन टू फाइव का 25 नवंबर तक कर सकता है, लेकिन उसमें सीटें बहुत ज़्यादा नहीं हैं तो कंपटीशन वहाँ पर तो ज़्यादा होगा, लेकिन सीटों के हिसाब से छात्र आवेदन भी करते हैं, ये भी ध्यान रखना होगा। और six to eight, nine tenth, eleven twelfth में कुल मिला जुला कर साढ़े पाँच लाख के आसपास ही रजिस्ट्रेशन और फ़ी पेमेंट हुआ है। बात करें परीक्षा तारीखों की तो लास्ट डेट नहीं बढ़ा और बढ़ने की उम्मीद भी नहीं है। ऐसे में जो परीक्षा तारीखों का ऐलान हुआ था सात से दस दिसंबर के बीच में, यही परीक्षा तारीखें संभावित हैं, चांसेस पूरे हैं, इसी में एग्ज़ाम आपका हो जाएगा। और एडमिट कार्ड की बात करें तो परीक्षा के एक सप्ताह पहले छात्रों को शहर की पहले जानकारी दी जाएगी, यानी कि दिसंबर स्टार्टिंग में ही बिल्कुल आपको पता चल जाएगा कि आपका एग्ज़ाम किस शहर में होना है। आप डैशबोर्ड में लॉगिन करेंगे अपने डिटेल्स के साथ, यूज़र नेम पासवर्ड की सहायता से, तो वहाँ पर आपको दिख जाएगा कि आपका एग्ज़ाम किस शहर में होना है, दरभंगा, सिवान, पटना, बस आपको यही पता चलेगा शहर, ताकि आप अपना ट्रेन का टिकट वगैरह या जैसे भी आपको आना जाना है आप अपने ट्रैवल को प्लान कर सकें और एग्जैक्ट किस दिन आपकी परीक्षा होनी है, किस एग्ज़ाम सेंटर पर होना है, किस पाली में होनी है, ये परीक्षा के तीन चार दिन पहले पता चलता है। सात दिसंबर से एग्ज़ाम शुरू है, जिनका एग्ज़ाम सात को होगा तो आपका एक दिसंबर के आसपास सिटी का डिटेल आ जाएगा और चार दिसंबर के आसपास आपको पता चल जाएगा कि आपकी परीक्षा किस दिन, किस पाली में और किस एग्ज़ाम सेंटर पर होना है। तो बिल्कुल भी समय नहीं है दोस्तों, अपने एग्ज़ाम की तैयारी करिए, परीक्षा को तय समय पर लेने की तैयारी बीपीएससी कर रहा है। तो ये रहा आज के वीडियो में कुछ महत्वपूर्ण अपडेट। वीडियो को लाइक करें और हमारे साथ बने रहें। Thanks for watching.